हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप लोग? मैं हूं भानु प्रताप, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। मैं आज आपको uric acid के बारे में बताऊंगा, क्या होता है uric acid और क्या होते हैं इसके सिम्टम्स और इसका इलाज कैसे कर सकते हैं। तो दोस्तों बने रहिए वीडियो में शुरू से अंत तक। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। तो दोस्तों पहले जान लेते हैं what is uric acid. Uric acid होता क्या है? तो दोस्तों हमारे शरीर में किडनी होता है और किडनी हमारे यूरिन को फिल्टर करता है और उसी यूरिन में uric acid नाम का एक केमिकल होता है जो कि यूरिन के सहारे डिस्चार्ज होता रहता है। और जब किसी कारणों की वजह से uric acid हमारे शरीर में ही स्टोर होने लग जाता है तो जगह-जगह जॉइंट पे हमें गट्स बनने लग जाते हैं और गट्स बनने के कारण ही हमारे शरीर में दर्द होता है, उसी को हम uric acid कहते हैं। तो दोस्तों अब इसके काउज के बारे में जानते हैं, क्या काउज है जिसके कारण यह समस्या हमें उत्पन्न होती है। तो दोस्तों सबसे मेजर काउज है, आप बहुत ज़्यादा नॉनवेज खाते हैं, ऑयली फूड का सेवन करते हैं, अल्कोहल का प्रयोग करते हैं, उसके कारण यह समस्या हमें उत्पन्न होती है। अगर आपका डाइजेशन सिस्टम वीक रहता है, डाइजेशन सिस्टम के वीक रहने के कारण आपको हमेशा कब्ज की समस्या बने रहती है, उसके कारण भी यह समस्या उत्पन्न होती है। अगर आप डायबिटीज़ के पेशेंट हैं तो डायबिटीज़ के पेशेंट को ज़्यादातर uric acid की समस्या उत्पन्न होती है। अगर आप बहुत ज़्यादा एलोपैथिक मेडिसिन्स वगैरह का प्रयोग करते हैं उसके कारण भी uric acid की समस्या उत्पन्न होती है। तो दोस्तों अब इसके सिम्टम्स के बारे में जानते हैं, क्या सिम्टम्स उभर कर सामने आते हैं। तो दोस्तों जब uric acid का लेवल बढ़ जाता है किसी के भी शरीर में तो सबसे पहले दर्द उसके एड़ी से स्टार्ट होता है और वहाँ से दर्द बढ़कर धीरे-धीरे पूरे शरीर में फैल जाता है और जगह-जगह जॉइंट पे क्लॉटिंग होने लग जाता है। और दर्द इतना ज़्यादा होता है दोस्तों कि इंसान का चलना फिरना तक मुश्किल हो जाता है। पूरे शरीर में सूजन हो जाता है और सूजन इस तरह हो जाता है कि इंसान का वजन एकाएक देखते देखते 40 से 80 किलो तक का फैल जाता है और पूरा शरीर में कोलेस्ट्रॉल का लेवल इतना ज़्यादा बढ़ जाएगा दोस्तों कि जगह-जगह घुटने में सूजन होगा, घुटने में दर्द होगा। आप चलते हैं अगर 10 कदम भी तो आप थक जाते हैं, पूरे जॉइंट में दर्द होगा, हमेशा कब्ज बना रहेगा और कब्ज बनने के कारण आपके सर में भी दर्द रहेगा, भूख वगैरह नहीं लग पाएगा, जिसके कारण कि आप बहुत ही परेशानियों का सामना करते हैं। तो दोस्तों घबराइए नहीं, आज मैं होम्योपैथिक की 5 medicine लेकर आया हूं जिसको कि आप लगातार प्रयोग करेंगे दोस्तों 1 से 3 महीना तक, तो मैं 100% कहता हूं कि आप uric acid की समस्या से निजात पा लेंगे। तो दोस्तों जानते हैं इसके Treatment के बारे में। तो दोस्तों पहली medicine है अर्टिका यूरेंस क्यू, जो कि 10-10 बूंद 3 बार आधे कप पानी में लेना है दोस्तों। बहुत ही इफेक्टिव medicine है। या पूरे शरीर में सूजन हो गया है या uric acid का लेवल बढ़ गया है या कोलेस्ट्रॉल बढ़ गया है, ये तीनों चीज़ में बहुत ही इफेक्टिव काम करता है दोस्तों।
दूसरी medicine है दोस्तों फाइटोलका 200 नंबर, जो कि अगर पूरे शरीर में सूजन है, रात में दर्द बढ़ जाता है या लेटरिन वगैरह साथ साफ से नहीं हो पाता है या आपके एड़ी में दर्द रहता है या वहाँ का हड्डी बढ़ गया है, उसमें बहुत ही इफेक्टिव काम करता है दोस्तों। इसे भी 200 नंबर में ही लेना है और दो दो बूंद तीन बार जीभ पे ऐसे ही लेना है दोस्तों। तीसरी medicine है दोस्तों कॉल्चिकम, जो कि 200 नंबर पोटेंसी में ही लेना है। अगर आपका uric acid का लेवल बढ़ के gout या आर्थराइटिस में तब्दील हो गया है तो यह दवा उससे भी ज़्यादा काम करती है। इसे भी 200 नंबर पोटेंसी में ही लेना है दोस्तों। इसे दो दो बूंद तीन बार ऐसे ही जीभ पर लेना है दोस्तों। चौथी medicine है दोस्तों एंटी यूरिक ड्रॉप, जो कि uric acid के लिए सबसे बेस्ट दवा है पेटेंट दवा में। इसे 20-20 बूंद तीन बार आधा कप पानी में डालकर लेना है दोस्तों। बहुत ही इफेक्टिव medicine है। पांचवी medicine है दोस्तों लिवअप सिरप, जो कि दो दो ढक्कन तीन बार ऐसे ही लेना है दोस्तों। यह बहुत ही इफेक्टिव सिरप है जो कि आपके डाइजेशन सिस्टम को कंट्रोल रखेगा और डाइजेशन सिस्टम को कंट्रोल रखेगा तो uric acid का लेवल बहुत ही जल्द घटेगा। तो दोस्तों मैं आशा करता हूं कि यह पांचों medicine का प्रयोग आप एक बार ज़रूर करेंगे और 100% इससे निजात पाएंगे। तो दोस्तों एक ज़रूरी नोटिफिकेशन है कि अगर आपको यह medicine चाहिए तो मुझे ऊपर दिए गए नंबर पर कॉल करें, मैं आपको यह medicine जल्द से जल्द डिलीवर करवा दूंगा और मार्केट से सस्ते रेट में। तो दोस्तों इसके डाइट इंस्ट्रक्शन के बारे में जानते हैं कि क्या सावधानियां बरतनी है, क्या खाना है, क्या नहीं खाना है। तो दोस्तों ऑयली फूड, नॉन वेज वगैरह, अल्कोहल वगैरह का सेवन बिल्कुल ही ना करें दोस्तों। फल फ्रूट, रेशेदार फल, सब्जियां वगैरह, हरी साग सब्जियां जितना अधिक मात्रा में खाएं दोस्तों उतना बेहतर रहेगा। नियमित एक्सरसाइज की व्यवस्था रखें, पानी जितना अधिक पिएं उतना फ़ायदेमंद है दोस्तों। तो दोस्तों आशा करता हूं कि मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और bell icon को भी दबाएं। तब तक के लिए धन्यवाद।